हलो स्टुडेंट्स हाव आई यू आजा सी करन जा रहे हां लेसन नंबर सेवन्थ दपंजाब ग्लिम्स ए लेसन जो लास्ट येर बुक सी ओरे विच्वी सी ते इस वार भी है ते होना भी चाहिदा सी क्योंकि पंजाब बारे पंजाब विच रैन वाले नो जरूर पता होना चाहिदा सो आपा लेसन शुरू कर दिया सब तो पहला लेसन दा जो टाइटल है दपंजाब ग्लिम्स ग्लिम्स तो पाव है चाती पाव आओ पंजाब उते एक चात मारी है ठीक सो हमेशा नितरह एवी लेसन असी एक्टिविटी फस्ट दिना स्टार्ट करांगे ओ है नेक्स्ट ऐप पविलियन पविलियन होन्दे खेमा एक मंडप अव एक खास जगह जो किसे खास चीजान द परदर्शनी लेई बनाए जान दी है उसनों कहने है पविलियन जेस्ट जेस्ट हए जोश नेक्स्ट है इन्वेजिन होन्दे है हमला आकरमन फिफ़्त बूतल प्रोसेशन जिसमें अपना शुबा यात्रा या नगर कीरतन या कोई रैली वगरा होए या जलूस इरिगेट इरिगेट हंदर सिंजाई करनी नेकस्ट मेलोडियस मेलोडियस हंदर सूरीला रसपरपोर शराइन तारमिक अस्थान पिल्ग्रिमेज तीरत अस्थान आर्किटेक्ट निर्माता शिलपकार मैनुफेक्चर निर्मान करना Okay, let's read lesson बले बले, ओ बले बले Children, you must have recognized this famous folk dance of Punjab बच्यों, मेरे बले बले केंते तुस्य जरूरी पहचान लिया हुएगा यह ताँ, पंजाब दा मशहूर लोक नाच है said Mr. Matthew Mr. Matthew ने किहा Pointing at the Bhangra dancers in front of the Punjab pavilion पंजाब pavilion दे सामने पंगडा पा रहे dance as well इशारा करते हुए Mr. Matthew ने किहा Yes, we saw this folk dance during the public day celebrations this year replied the children हाँ सर, बच्या ने किहा असी गंतंतर दिवस्दे समाहरों वेले एह लोक नाच देख्या सी This dance is full of energy एह नाच ऊरी उर्जानाल पर रहा हुया है It shows the great zest for life of the Punjabis एह पंजाबियां दे जिंदगी प्रती उत्शार नों दिखानदा है Said Mr. Matthew Mr. Matthew ने किहा Punjabis are very self-respecting and hard-working people Punjabi बड़े स्वैमान वाले आते मेंती लोक हुंदेहन They never stretch their hands before anybody for arms ओह पीक मंगली अपने हाथ किसी अगे नहीं फिलांदे They never show their back in the battlefield ओह जंग दे मेदान वेच वी करीब पिठ नहीं दिखांदे The people of Punjab faced all the foreign invasions boldly Punjab देही लोका ने विदेशी हमलावरां दा साहस देना सामना किता During the struggle of India's freedom पारदी अजादी दी लड़ाई दुरान Punjab gave the country great heroes Punjab ने साठे देश नो महान नायक दिते They included such patriots as Lala Lai Patrai, Bhagat Singh, सुखदेव, Udham Singh, Krita Singh Sraba and many others ओना विच शामन सन, Lala Lai Patrai, Pagat Singh, सुखदेव, Udham Singh, Krita Singh Sraba आते हो और बहुत सारे We call Lala Lai Patrai शेरे पंजाब असी Lala Lai Patrai जी नो शेरे पंजाब केंदे हा And Pagat Singh, शेहीद आजम अते Pagat Singh नो शेहीद आजम दा खिताब दे हा All these brave sons of Punjab sacrificed their lives for the sake of their motherland इना महान पंजाब देश पूता ने अपनी जान निचावर कर देती, अपनी मात पूमी लई Lala Lai Patrai died as a result of the brutal latte charge while he was leading a procession against the British in 1928 1908 इसी विच अंग्रेजान दे खिलाफ एक जलूस दी अगवाई करते हुए अंग्रेजान द्वारा हुए बहुती किनोने लाठी चार दे नतीजे विच लाला Lai Patrai जी दी डेथ होगी सी भगसिंग, सुखदेव और राजगुरू were hanged for raising their voice against the British crualities भगसिंग, सुखदेव अते राजगुरू नो भी पांसी दे रिती गई सी क्योंके उनने अंग्रेजी साम राज दे अत्याचारां खिलाफ आवाज उठाई सी भगसिंग was then just 26 years old, भगसिंग दो शिरफ 26 साला दे सन, you can see the portraits of all these freedom fighters in this pavilion, तुसी इस पवीलियन दे विच इस जगा दे विच उनना सारे आंदे चितर देख सकदे हो Sir, what is this building that has bullet marks all over its walls? Sir, ये building केड़ी है, जिने थे सारे पासे गोली हां दे निशान हां, asked Chintu, Chintu ने पुछिया This is the famous जल्यावला बाग of Amri Sir, एह Amri Sir दा मशूर जल्यावला बाग है, here on 13 April 1919, ये थे 13 April 1919 वाले दिन, a crowd of around 20,000 people had gathered for a public meeting लग बग वी हजार लोकान दी पीड एथे एक जन्तक मिलनी लई एकठी होई सी, they included men, women and children वोना वेची शामल सान आदमी और तां आते बच्चे, the British General Dyer came there with his Rifleman, अग्रेजी सामराज दा जन्राज दा जन्राइर होथे आया, with his Rifleman, अपने Rifleman देना, राइफलman केड़े होंदेने, जिना दे हाते चार राइफल्स होंदियाने, बंदूक, वो अपने बंदूक तार his Rifleman to fire at the crowd, उसने अपने Rifleman नो order दे रिता के crowd ते fire कर दियो, about 1000 people were killed and more than 1500 were wounded, लगबग हजार दे करीब लोक मर गए, अथे 1500 करीब जखमी होगे, पंजाब सफ़र्ड अलोट on the eve of the independence of the country in 1947, पंजाब ने 1947 दी पारत वंड फे लेवी बहुत दुख चलिया है, the country was partitioned, देश दी वंड होगे सी, there was a terrible bloodshed, बहुत प्यानक खोन डुलिया, thousands of people had to leave their homes and live as refugees, अजारा ही लोकानों अपने कर चड़ने पर आते शरणार थियां दी तरह रहना प्या, however the brave Punjabis worked hard and started life afresh, हलांके बहादूर पंजाबिया ने फिर तो मेनत किती, आते अपनी जिंदगी नवे सिरे तो शुरू किती, they played a great role in rebuilding the state, उना ने राजनू दवारा बनान विच बहुत महान रोल अदा किता, they made Punjab the greenery of India with the help of network of canals and the भाखडा नंगल project, उना दे नदिया दे जाल अते पाखडा नंगल project दी सहायता नाल, Punjab नू इंडिया दा अनपंडार बना दिता, they brought about a green revolution in the country, उना ने country दे वेच हरी कुरांती लेके आंदी, it is mainly due to the hard work of the Punjabis that India is no longer a poor country but a developing nation, ये सिरुप पंजापियां दी मेनत करके है कि इंडिया होन होर जैदा गरीब country नहीं है, बलके एक उननतशील राज है, Sir, wasn't Punjab further divided when the state of Haryana was carved out of it, asked Raju. Raju ने बुचिया कि सर कि Punjab अगों फिर डिवाइड हो गया सी, जो दो रिविच्छों, Haryana निकलिया, You are right, Raju, तो ठीक हैं, Raju, in 1966, 1968, which the state of Punjab was reorganized on the basis of Punjabi and Hindi languages, 1906, which Punjabi अते हिंदी पाशा दे अदार थे Punjab दी फिर वंड होई, Some of the hilly areas of Punjab, like Lahol Spiti, the valleys of Kulu and Manali, Kangra, Dalhousi and Shimla were integrated with Himachal Pradesh. Punjab दे ही कुछ पहाड़ी सथान, जिवें Lahol Spiti, Kulu Manaliदिया, वादिया, Kangra, Dalhousi and Shimla, इहें हिमाचal Pradesh वेच मिला ले गए. चंडीगर्ड वाज मेड दा जॉइन्ट कैपिटल ओफ बोथ पंजाब एंड हर्याना, चंडीगर्ड नों पंजाब एंड हर्याना दी, सांजी राज़ानी बना लिया गया, इट वाज डेकलियर्ड अ यूनियन टरिटर्टरी, इसनों केंदर परशासित परदेश कोशित कर दिता गया, दा री ओर्गनाइज़ पंजाब केम इंटो बिंग इन नॉवेंबर 1966, दुबारा संगठी तो होया पंजाब, नॉवंबर 1906 विच होंद विच आया, इट है पाकिस्टान विच्ट, होन इदे पच्छं विच पाकिसं है, जम्न परदेश टा writes अतर विच प्रदेश है, and on the south it has Haryana and Rajasthan आते इस ते दक्षन वेच हरयाना आते राजस्थान है Sir, here is the model of a dam Sir, I think dam the model है I think it is the famous Bhaakda Dam said Raju Raju ने किया के मैंनू लगदा एह ओही मशहूर Bhaakda Dam है You are right Raju Raju तू ठीक है said Mr. Matthew Mr. Matthew ने किया This dam is 740 feet high एहे 740 foot उच्चा है Its length is 518 meters इस दी लंबाई 518 meter है and it is 9 meters broad आते एहे 9 meter चोड़ा है Its reservoir Reservoir होंदा है Tank जिन्हों से चील भी कहा देने है Its reservoir known as Govind Sagar stores up to 9 billion cubic meters of water इस दी चील गोविन सागर दे नाम ना जानी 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 है चिस विच 9 billion cubic meter पाणी store हो जाना है It is used for irrigating 10 million acres of fields in Himachal Pradesh, Punjab and Haryana एहे पानी Himachal Pradesh, Punjab अते हर्याना दी 10 million acre जमीन नूम सिंजाई करन विच यूज होंदा है लाब करी होंदा है The electricity generated in the powerhouses at Bhakda and Nangal is supplied to the states of Himachal Pradesh, Punjab, Haryana, Rajasthan and Gujarat Bhakda अते Nangal दे बिजली कराविच पैदा होई बिजली Himachal Pradesh, Punjab, Haryana, Rajasthan अते Gujarat नू सप्लाई किती जन्दी है Pandit Nehru called Bhakda Dam the temple of modern India Pandit Nehru ने Bhakda Dam नू आदनिक पारदा मंदर किया Sir, I can hear the melodious strains of Gurbani strains in your Tuna composition Sir, मैं Gurbani दिया मदूर तू न सोन सकदा There must be a Gurdwara nearby, said Vicky Vicky ने किया, के ते नेडे तेडे कोई ना कोई Gurdwara जरूर होएगा Well, we are near the golden temple of Amrish sir Haan, ठीक है, असी golden temple Amrish sir दे बिलकूल नेडे हा It is the holiest shrine of the six एहे सिखादा पवितर तार्मिक स्थान है Said Mr. Matthew Mr. Matthew ने किया Sir, they say this temple is surrounded by water Sir, लोकी के अन्देहन के एहे Gurdwara चारे पास्यों पाणी देनाल कि रहा होया है Said Chintu, Chintu ने किया Yes, it is built in the middle of a square tank To reach the temple, there is a 60 meter long marble path Gurdwara तक पूंचन लई, 60 meter लंबा, संग मर्मर दा एक रस्ता है This path has marble railings on both sides Railing होन दा बने रे इस रस्ते दे दोनों पासे Marble दे ही बने रे हन, संग मर्मर दे पत्थर दे ही बने रे हन The temple is double storied यहे दो मंजिला गुर्दवारा है It has a golden dome on the top इस दे उत्ते क सुरेरी गुंबद है The marble slabs used in the construction of the temple Have on them fine artistic engravings इस गुजवारे दे निर्मान विच लगिया संग मर्मर दिया स्लब दे बहुत क्रात्मक नकाशिया कीतिया गिया हन The inner walls are decorated with precious stones Andalya diwaran वी बहुत कीम्ती नगा देना सुसजजितन They have on them priceless paintings and other works of art ओना उत्ते भी बहुत ही अनमुली चितरकारी अदे होर कई तरह दी कलादे कामदा मुजाहरा किता होया है On the ground floor Ground floor उत्ते Under the dome-shaped roof गुंबद नुमा roof दे थले Lies Siriguru Granth Sahib Siriguru Granth Sahib जिदा परकाश होदा है It is the holy book of the six एह सिखान दे पवित्तर ग्रांथ हन Do you know it was Siriguru Arjan Dev The fifth guru of the six Who compiled this holy book की तुसी जान दे हो कि एह सिखान दे पवित्तर ग्रांथ भी संपादना किती सी अनन्दपूर सहभी सिखान दे एक होर तीरत स्थान है तार्मिक अस्थान है It is a small town on the left bank of the सतलूज river एह एक छोटा इलाका है जो सतलूज द्रियादे खबे कंडे ते स्थित्त है It was founded by स्री गुरु तेग बहादर एह स्री गुरु तेग बहादर साहब जी द्वारा स्थापिच किता गया Lakhs of Sikhs gather here annually to celebrate the founding of the Khalsa by Guru Gobind Singh in 1699 लखाई Sikh एचे Guru Gobind Singh जी द्वारा सोला सोन नडिन में विच खालसा स्थापना दिवस मनाओं ली इकठे हों दे हन Sir, look here, Sir, इते देखो This is the model of a beautifully planned city एह एक बहुती वदिया planned city दा model है It has a number of gardens इते विचता किने सारे बाग हन Isn't this Chandigarh? कि ये Chandigarh नहीं है? Asked Raju, Raju ने पुछिया Yes, this is Chandigarh हाँ ये Chandigarh है This beautiful city is situated at the foot of the Shivalik hills एह सुन्दर शहर Shivalik पहाडियां दे कदमा विच दित है It was designed by a famous French architect इसने एक मशहूर फ्रेंच आर्किटेक्ट ने डिजाइन किता सी उदा नाम सी ली कॉर्बूजर Being very close to the hills पहाडियां दे काफी नेडे हुंदे हुए Chandigarh has a calm and pleasant atmosphere Chandigarh दा वातावरन बहुती शांद अते सुहावना है The Rose Gardens of Chandigarh are world famous Chandigarh दे गुलाबा दे बाग संसार पर सिदहन The city was formally declared open in October 1953 by the then President of India Dr. Rajinder Prasad Chandigarh शहर नो रस्मी तोर्थे आम लोकाली खोल दिता गया 1935 उस विले दे इंडिया दे राष्टरपती Dr. Rajinder Prasad द्वारा Sir, there are some shops here that sell sports goods Sir, ते कुछ दुकाना दखाई दे रिया हन जे रिया के खिड़ाना समान वेच रिया हन I would like to buy a cricket bat and a ball said Vicky मैं तो बैट दे बोल लाना पसंद करांगा Vicky ने कहा But before you buy, could you tell me which city in Punjab produces these goods asked Mr. Matthew पर इस तो पहला है कि तो ये समान करीब दे कि तो मैं उद्दा सकदा है कि पंजाब दी केड़ी सिटी खिड़ाना समान बना दी है Mr. Matthew ने पुछिया No sir, replied Vicky Vicky ने कहा नहीं sir Well, it is Jalandhar खैर ओ है Jalandhar Said Mr. Matthew Mr. Matthew ने कहा It is one of the most important centers for the production of sports goods in the country एहे देश देख खेड़ां देश समान बनान वाले केंदरां विच्चों एक सब तो مشहूर केंदर है The other shop there has woolen hosery goods ते दूजी दुकान ते उन्ही hosery दियां चीजा हन They are from Ludhyana एहे Ludhyana तो हन 95% of our hosery industry is in Ludhyana सड़े देश जी 95% hosery industry Ludhyana वेच है Would you like to buy some hosery goods आसो? की तो कुछ hosery दा समान लेना भी पसंद करेंगा No sir, I can't decide which ones to buy Such purchases are made by my parents Said Chintu Chintu ने किया एहो जी ख्रीदो फोक्त मेरे ममी डैड़ी दौरा हों दी है मेरे मापया दौरा हों दी है Well children, you would perhaps like to taste these amrisari jalebbies खेर बच्यों, तुसी amrisari jalebbies खाना ता जरूर पसंद करोगे Said Mr. Matthew Mr. Matthew ने किया Moving towards a sweets shop एक मठ्याईया दी दुकान वाल वद दे होए Mr. Matthew ने किया All the children followed him with smiles on their faces सारे बच्चे फिर Mr. Matthew दे पिच्चे चलेगे मुस्कुरान दे होए Okay, let's do exercise Match the column with A and B With their antiniums Antiniums के उन्दे ने विरोधी शबद Exit Exit होंदा, बाहर निकलना Entrance अंदराना Lead, lead होंदा अगवाई करना Follow, पिच्चा करना Raise, raise होंदा उठना उपर नू, lower यानी नीचे नू Order, order होंदा, order देना हुकम देना Request, बेंती करनी Broad, खुला Narrow, तंग North, उत्तर South, दखन Famous, मशहूर Notorious, कुख्याद Badnaam Succeed, काम्याब Fail, नाकाम्याब Freedom, आजादी Slavery, उलामी Assemble, एकठा करना Disperse, खलेर देना Activity third The sentences given below have two blanks each एठा लिखे, हर एक वाक विच दो खलिठा महन Two words are given in the brackets After each sentence हर sentence ते पाद दो words देहन Bracket विच Fill in the blanks Choosing the correct word From the brackets In a bracket पहे शबदा मिचो Sahी शबदी चोन करके In a नू खाली थामा विच परो First, with a dash face She said My purse is dash With a blank face She said My purse is empty Dash children have dash hands Little children have small hands That dash young man has a dash wife That handsome young man has a beautiful wife The weak old man spoke in a feeble voice The principal of our school is a man of principles You should live in unity Because union is strength He is a tall man with a round face And a high forehead Let's do questions answer of lesson 7 The Punjab acclimpse First, what is special about the Bhangda dance Bhangda dance is special ki hai Bhangda dance is full of energy It shows that the people of Punjab Are full of vitality and lively spirit Next How can you say that the Punjabis are self-respecting people The Punjabis are very self-respecting people Because they never stretch their hands Before anybody to beg What was Punjab's role in the struggle for India's independence? What was Punjab's role in the struggle for India's independence? India's the azadiy the lardai wich Punjab da ki yoghdan si During the struggle for India's independence India's the azadiy the lardai de dha ran Punjab gave the country great heroes Punjab ne desh no kai maha naik di te Like la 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 laai patrae, Bhagar singh, Sukhadev Thapar, Udam Singh, Kartar Singh Sarabha and many others Jidna ke la la laai patrae, Bhagar Singh, Sukhadev Thapar, Udam Singh, Kartar Singh Sarabha, te kai hor All of them, ona sahariya ne sacrificed, ne chhaver kar dit te अपनिया जिन्दगें निचावर का लिटियां Next, what did Jenner Dyer do at the जल्यावला बाग अमरी सर्थ? Jenner Dyer ने जल्यावला बाग अमरी सर्च की किता On 13th April 1919, 13 April 1919, when a crowd of around 20,000 people had gathered for a public meeting at जल्यावला बाग इनमरी सर्च जोदो 20,000 लोकां दी पीड जल्यावला बाग विच एक जन्तक मीटिंग विच पाग लेली कठी होई The British Jenner Dyer opened fire at them British Jenner Dyer ने ओनावल गोली बारी शुरु कर दी and killed more than 1,000 people and wounded around 1,500 आते पंदरा सोदे करीव जखमी का देते हैं Next, what states have benefited from the Bhaakda Nangal project? केडे केडे राज है जेडे Bhaakda Nangal project तों फाइदा ले रहे हन Himachal Pradesh, Punjab, Haryana, Rajasthan and Gujarat have benefited from the Bhaakda Nangal project Next, what is the religious importance of Anandpur Sahib? Anandpur Sahib जी तार्मिक महतता की है खाल्सा बंत वाज फाउंड़ बाइ सिरीगुरु गोबिन सिंग जी इन अप्रेल 16,99 अट Anandpur Sahib शिरीगुरु गोबिन सिंग जी द्वारा अप्रेल 16,99 नो अनांध पूर साभी के खाल्सा पंदरी स्थापना किती गई लाक्स ओफ शिक्स गैदर अनुली लखा ही सिख सलाना इकत्रित हुंदेहन अट इस प्लेस इस जगाते तो सैलिब्रेट द फाउंडिंग ऑफ द खाल्सा खाल्सा देश स्थापना दिवस नो सैलिब्रेट कर लिए चर्णिकष्ट ओफ शिट में जाने जन्दा इस नोन्टसान फोर इट्स रूज गार्डन्स करके जन्दाह अप्ल reuse उलंडर delivery जूंद्र आपकि And Ludhiana is famous for its woolen hozri goods. Next, who compiled the holy Guru Granth Sahib? Pawitr Guru Granth Sahib Ji जी संपादना किसने किती? Siri Guru Arjan Dev Ji, the fifth Guru of the Sikhs, compiled the holy Guru Granth Sahib. Next, what do you know about the holiest shrine of the Sikhs? Sikha दे, सब तो Pawitr Tarmik स्थान बारे तुसे की जानते हो. The golden temple of Amritsar is the holiest shrine of the Sikhs. It is surrounded by the water. What do you know about Anandpur Sahib? Anandpur Sahib बारे तुसे की जानते हो. Anandpur Sahib was founded by Siri Guru Tegh Bahadur Ji. Anandpur Sahib दी सथापना Siri Guru Tegh Bahadur Sahib Ji दोरा होई. Siri Guru Gobind Singh Ji founded the Khalsa Hair in 1699. Siri Guru Gobind Singh Ji ने एथे 1699 वे चे खाल सादी स्थापना किती. How have the walls of the golden temple been decorated? Golden temple दिवारा किस तरा सजाईया गईया? The walls of the golden temple have been decorated with precious stones. Golden temple दिवारा बहुत ही कीमती नगादेना सजाईया गईया. They have on them paintings and other works of art. Onna उते paintings आते होर कई तरा दा कला दा काम भी होया. Put a tick or a cross for each statement. हार एक statement ली जाता ठीक ता निशान लगाओ या गलता. First, General Dyer lived in Jalayan वाला बाग. General Dyer Jalayan वाले बाग उच रहनता सी? False, Lee Corbuzar was a great Indian architect. False, oh French architect si. Bhagal Singh was hanged on 13th April 1919. False, the golden temple has a tank all around it. True, India became an independent country in 1947. True, the Punjabis have faced many foreign invasions. True, Guru Gobind Singh founded the Khalsa in 1669. False, Kese 1699. Lala Lai Patrai is known as Shaheed Aazam of India. False, the Bhagda Dam is 518 feet high and 740 feet wide. False, 50% of India's hosiery industry is in Ludhyana. False, 95C. Dr. Rajinder Prasad was the President of India in 1953. True, Chandigarh is situated on the left bank of the Satloos River. False, O.C. Anandpur Sahib. Next, when options hithya hoon hiya? Right option se tikka da nishaan lagana. First, the incident of Jalimala Bagh happened in A. 1919. Second, the reorganization of Punjab took place in 1966. 1968, which Punjab dwara banaya. Third, Kulu and Manali are parts of B. Maachal Pradesh. Fourth, Suri Guru Rajinder Dev was dash of the six. The fifth guru of the six. Grammar part. Subject, Warb, Agreement. Subject ki honda hai, Warb ki honda hai. Teh, dunha dwich agreement ki hai, sumjhota ki hai. Keh kis hisaab nal dunnou ek sentence te vich nivaas kardde han, rende han. Us agreement nal dunnou sumjhhaan ghe ki korn pehle ananda hai, korn baach jo ananda hai. Kis trah jis subject badal javai, ta verb bhi badal janda hai. Kis trah eh ehe ek vaak binaan li, ek sentence binaan li, ek dujyate nirbar karde han. Us agreement nal dunnou ashi agliyan examples te vich nishhaan ghe. Let's start. So first ki hai, a verb must agree with it. Subject, number and person, that is when the subject is singular. The verb must also be singular. When the subject is plural, the verb must be plural. So in these lines, eh hai kehen da yatan ki ta gya hai. Ke kis trah verb, subject te change hon nal, numbers te change hon nal, te person te change hon dhe nal, eh hai batal janda hai. Je singular hoye, ta verb bhi singular. Te jay saada subject plural hoye, ta verb bhi plural ho janda hai. So first hai, he plays cricket. Hoon he kiya hai, singular. Teh tisra bhanda, mein vhi nahin, tu vhi nahin. Oh, chik hai. Tisra bhanda jodho hoye, oh dho ashi ki change kiti verb dhe nal. So verb si play, khehna. So change kiya ghi, oh dhe nal as lag gaya, jodho subject change hoya. Subject kone hai, he, yianni kama karan wala, oh khehda hai, cricket, second, they, on subject kone hoge, yianni kama karan wala kone hoge, zara jane. Perala ta kala si he, on subject ashi change kata, jianni singular dhi jaga plural kata, thik hai. So they play cricket, on zara jane hoye, teh verb vhi change ho gaya. So jithe bhala subject singular si, teh verb dhe nal as laggi si, on the changes kiya hiya. Ke subject plural ho gaya, teh verb dhe nal as remove ho gaya. So kiya ae ga, they play cricket, third, I am sad. On I aigya, teh I dhe nal ki lag gaya, am. So I dhe nal am, thik, subject change, verb change. So I am aig verb hai, teh we subject change hoya, verb change kis tera ho gaya, are laggiya. This is a girl, a girl, a girl is running, so third person singular dhi nal is laggiya. Next, girls are running, every third person hai, girls hai nal, mein bhi nahi ya, tushi bhi nahi ho, mein kona, first person, you, second, oh, thik hai, koi bhi. Mere te tero te bhi nah, saare third person hai, hong girls are running. So girls are teh zayda ho gaya, o dhinal verb ki change hoya, are running, ok. A list of boys was prepared, hong a list prepare kiti gahi hai, thik hai. So list ki hai, singular, par e kodom prepare kiti gasi, past day which. So I dhe nal ki laggiya, was, one of my friends, thik hai, ki jinnye meri dhostan unna vich ho ek, thik hai, evi ki hai singular, has gone to the USA, ki unna vich ho ek, USA chala gaya hai. Let us look at some more aspects of how the verb should agree with the subject in a sentence. Aaw kona si kuch hor pakh dhekhiye, ki kis tarha ek verb, ek subject dhe nal, smayogen karke, os sentence which nivaz karda hai. So second ki hai, if the subject consists of two or more singular nouns, ke jhe ek subject, yarni kama karan wala koi bhi, o dhe khol, jhe dho jya dho to what, singular nouns hundhe han, or pronouns, jya pronouns hundhe han, joined by and, thik os subject vich dho nouns, thik dho pronouns no jordha kone hove, and, thik hai, it takes a plural verb, taan, e dhe nal, plural verb lagega, paaf, jitthi bhi and lagega, jyarni, mein and tu, thik hai, he and you, thik hai, so, e s sentence nho, ashi plural dhe torthe count karangay, ki e dhe vich dhe subjects dho hoogay, thik hai, so e, plural hoogaya, so e dhe nal, verb vhi plural dhe tarha lagega, aaw ap a example dhek rhe ha, e hai, joli and john were two brothers, ki joli and john dho brother son, thik hai, so, ehe and dhe nal, dhunnho judhe hoi han, dhunnho noun, joli and john, thik past hai, is karke war lag gya, jyek kalah bandha hon da, phir was laggi jana sa, joli was, hund, joli and john were two brothers, second, the poet and the dramatist, hund, ek poet hai, thik dramatist hai, yarni, kavi, ati naatakkar, are being honored, thik hai, two separate persons hai na, dho lag lag vikti, so is karke plural hai, is karke, aaw lag gya ki, o dhunna da sunman kiittta ja rhea hai, kolkata, mombai, chinai and Delhi, chal shahar, plural hoogay, are the most important cities of India, kai india dhe sabto mohtapurun, shahar han, dhe, he and I, oho ati main, were present, ashi, hazar, si, honnay dhe bêche vhi kuch exceptions vhi nahi, exceptions hoon dhe gyan hai, khas chicha, so oh khas gala, jireh chapa confused ho jannaya, thik hai, oh, apa dhekhaan ghe kyo kidhiyan kidhiyan han, so first hai, the poet and dramatist is being honored, honnay aethi is lag gya, upar aap aar laga ya se, thik hai, so aethi ki kiita gya, same person ba regal githi gya, kyo ho poet vhi hai, the dramatist vhi hai, is being honored, thik hai, maal lo, mein teacher vhi haan, thay mai ek musician vhi haan, first day, the teacher and musician is being honored, so aethi bhi hohi gyal hai, second, my friend, philosopher and guide, thik hai, honnay aethi ikko friend vare gyal kiti hai, kye meera friend, jokai ek darshnik hai, philosopher hai, thik guide vhi hai, yarni raad khan wala bhi hai, kisai nhoi guide karen wala bhi hai, was invited to preside over the function, kye us nhoi is sma roh di, paradan ki karen li, bula ya gya, thik hai, so aethi ikko hi person hai, thay odhe dho alag-alag ghoan da se, kyo philosopher vhi hai, thay o guide vhi hai, so, jay thay war lag gya honda, thay fyr eke gal kriya si, kye meera friend alag hai, philosopher alag hai, thay guide alag hai, eht ten alag-alag persons haan, jindhan nhoi is sma roh di, paradan ki karen li, bula ya gya hai, so thay waz lag gya hai, thay mطلب eko hi person di gal ho rahi hai, third, rice and curry is his favorite dish, so aethi ik dish nhoon naam dita kadi chawal, kye kadi chawal meri favorite dish hai, fourth, slow and steady wins the race, so aethi ikko hi person di gal kiti gya hai, kye o person jho slowly, steadily, yaini holy holy te lagataar kama karda rendha hai, o race jit janda hai, paawo kama jab ho janda hai, fifth, bread and butter is a wholesome food, so aethi ik dish di gal kiti gya hai, kye bread to butter, ek pošak pojan hai, next, if two singular subjects joined by and are qualified by each or every, they take a singular verb, kyanthi jidhe sentence hoi chai kama karan wale houn dho bandhe, chahi koi bhi houn, paawo subjects dho houn, thay unha dho mein subjects nha, ya ta each lag gya hove, ya every lag gya hove, taa us sentence nho ashi and, wang, treat nahi karanghe, paawo unha nho plural nahi count karanghe, so unha nho ashi singular count karanghe, kis tarah, every man, every man, her ek aadmi and every woman, her ek aurat, desires, happiness, khushi, chandhi hai, kye har ek banda te har ek timi, khushi, chandhi hai, thik, second, each hour and each minute is important, her ek kanta, te har ek minute, mahat tarah puran hai, so upali sentence h every lag gya, niche h, duna dinal each lag gya, paar is nho ashi singular count ki ta, is karke niche is laga ya, te upar verb dinal s laga di ta, desire dinal s laga ta, kisai verb dinal s ya es hodho lagda hai, jho ashi third person di gal kar diya, te nal singular di gal kar diya, thik, so athi apma every man and every woman, her ek ur singular treat karanghe, each hour and each minute, her ek ur bhi ashi singular treat karanghe, third, singular subjects connected by or, either or and neither nor, are followed by a singular word for example, so athi pronunciation, jhe american karriya te, apma kaanghe either or, neither nor, tjhe british karriya te, apma kaanghe either or, neither nor, so jho tusshi ishi ishi tiyari karo ge, taa košish karo ke, is nho either boli a jawe, kyunki oh ho british accent follow kar de haan, jho ishi paper lande haan, so athi wich yohi kal kiti ghi ya, ke jhe des sentences de wich, dho subjects de wich kaar, jodho ork lagya hove, jhaan either or lagya hove, jha neither nor lagya hove, taa osse sentence which we, ashi dho no subjects nho, ek karke manna hai, paawinna nho singular summajna hai, te woh bhi singular hi lagana hai, jisra no prize or trophy was given to him, ke usno koi bhi prize, ya trophy nahi dhiti gai thi, either minesh or praag has won the prize, jhaan tha minesh, jhaan praag, inaam jit te han, neither sanjeev nor amit, has gone to school today, nahi sanjeev, hati nahi amit, shakool gai han, so jhe ee plural hundha, te has di jaga have lag jana si, te waj di jaga huwaar lag jana si, okay, next, when the subjects connected by or or nor, are of different numbers, the plural subject should be written in the last, and it is followed by a plural verb, for example, so in a line of which kya gaya, ke maal lho kisay sentence which jyata or lagya hove, ya nor di vartokithi gai hove, aathe o switch dho subjects on, aathe o sengular hove, aathe o plural, paav eka kallah vakti hove, dujjhe pas se zyada jana hove, thik, ta aasi us case de wich sentence likhan ve le, sab to pahala singular vakti likhan ge, te second time plural vakti likhan ge, te o dhe nal verb joh hai, o plural de hesaab dhe nal laga waang ge, example se dhe ya, so no ho zahra clear hovega, so first kya hai, either ragu or his parents, hun ragu kalla hai, te parents plural hoge, so si parents baachu laga ya, so either ragu janta ragu, or his parents, yaa us de maata pita, are to blame, ke janta ragu yaa us de parents, is sabli zimewar han, second, neither parul nor her friends, nahi parul ha te nahi us de ya se liya, have joined the college, hun friends jare si, is karke have lagya, so na tha parul te nahi us de ya friends, ne college join kita, see, neither the headmaster, nor the teachers, were present there, na tha headmaster, ati nahi, ati aapak, uthe hazar son, next, when the subjects connected by nor, or, are of different persons, the verb agrees in person, with the subject, nearest to it, for example, so inner line, which keya gaya, ke maan lo, ek sentence, which do subjects hain, te jodho ashi verb lagana hai, taan, dousre subject, de according lagana hai, our examples, leekh te hain, neither you, nor Rosie, is responsible for our defeat, ke na hi tu, te na hi Rosie, saati har le, zimewar han, hun dekho, pehla subject ke si, you, you de na al ta, r lagna chahe da hai, par is kya ho lagaya, keo ki second subject jeda si, nearest subject jeda si, jen al verb lagana si, o ki si Rosie, so Rosie de na al is lagaya, je hunda neither Rosie, nor you, fyr anasi are responsible for our defeat, keo ki hunda you baacho lagaya, is kira ke you de na al verb, are aiga, second, neither you, nor Rahul, seems to be interested in this plan, seems to be interested in this plan, ke na ta tu, te na hi Rahul, ii parthi tu hundha hai, ke tu si is plan, which interested in nahi ho, see, neither Neeloo nor I, thik hai, hun da te I aigya, so I de na al has nhi lagda, thik hai, so I de na al ke lagda have, so neither Neeloo nor I, have any money to buy a house, ke na hi Neeloo goal, te na hi Miracle, inne paise han kiya si ye makaan gharid sa ki hai, next, when the subject consists of two nouns, or pronouns joined by with, or as well as, the verb agrees with the first of them, for example, ke na hiya, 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 टीचर अपने टीचर देनाल वाइब प्रेजेंट एड देशो वब ने अग्रीमेंट के दिनाल कर लाया समझता के दिनाल कर लिया All the students जो पहला लगे है से क्यों क्योंकि भी नाल लग गया सी हूंँ फेरा को देख दें विद नाल लग के वर्ब किस तरि आग्रीमेंट कर दा ही विज ओ औल हेज फ्रेंडंस कॉन एक ना telle हो रही है trigon is friends ओपने मित रड़ Jason समेथ रैड़ी हो गया करन या मरन ली C, they, उनने ते जारा जोने है, इस करके वर्ब, जारा जोने है, रिसा आपना लगेगा, दे देना लिए इस ता लगदा नहीं, so R लगेगा They, as well as, I, O, अते, उनने as well as ता मतलवी क्यों दा, अते They, as well as, I, are sick of his behavior, के O, अते, मैं, असी उस ते सुबा तो तंग हा D, good leaders as well as a responsible public, are essential for the success of democracy, के चंगे नेता होने जारा जने होगे, इस करके इजनी लगेगा, आ लगेगा चंगे नेता अते, जिम्मेवार, जनता, लोक तंतर दी काम जाबी ले, जरूरी हान 7th, when two subjects are connected by not only, but also, the verb agrees with the second subject, होन, जेड़े sentence ते विच दो subjects लगे होन, ते, दोनों जुड़े कि दिना होन, not only, ते, but also ते नाल, जदो not only, ते, but also लगे होई, ता, वर्ब कि दिना समझे उता करना दे, second subject ते नाल, के पाई, जो subject बाच वाया, मैं ता, उदे हिसाम नाल, चें के नाहीं सिर्फ मास्टर, पर उदे नोकर, वी, have also been badly wounded, के ओवी बुरी तरह जखमी होगे, यान उनों कर दिता गया, not only the soldiers, नाहीं इकले सैनिक, but the captain, पर उनना the captain, वी, has also been arrested, उनना उनों, अरेस्ट कर लिया गया, क्रिफतार कर लिया गया, ठीक है, सो पहला, plural, soldiers, पर, वर् सब्जेक्ट देना समझोता ने किता, उनने सेकंड सब्जेक्ट देना किता, captain देना, captain देना, उसने have नी लगाया, has लगा था, एसे तना, फर्स्ट विच देखिये, servants से जैदा सी, second है न, ते उसने servants दे सामना, have लगा रहता, next है, 8, when the subject is the formal, they are, the verb agrees with the real subject that follows it, for example, क्यांते सब्जेक्ट एक फॉर्मालिटी दे तोरते होएं, और जेका दियर लगया होएं, पर उस case विचे जिड़ा real subject, उस sentence विच होंदा है, वह उसनों follow करता है, so, आप एक्जांपल देख देखिए हैं, A, A विच की है, कि there is no hope of his success, so, there एथे एक फॉर्मल सब्जेक्ट है, पर ए सब्जेक्ट बनिया होया है, पर एक्चुल सब्जेक्ट केड़ा है, difficulties, ठीक है, मुसीबता, so, difficulties, plural, plural, दे सामनाल, वर्ब की चेंज होजेगा, वर आजेगा, next, either, neither, each, everyone, one of the, take a singular verb, for example, इस सारे singular verb, either, neither, each, everyone, one of the, ठीक है, जो अकले लगे हों, इननों से plural, नहीं काउंट करना, examples देखते हैं, अपनों चट समझ आ जाजेगी, neither of the two books was interesting, के इनना दोना कितबां विचो एक वी नहीं, ठीक है, इनना दोना कितबां विचो एक वी नहीं, ठीक है, so एक दिगाल हो और यह इस करके singular हो गया, neither of the two books was interesting, ठीक है, तो जी सिंपल करना वे, these two books were not interesting, ठीक है, फिर उते वार आजेगा, second, every one of these workers, के सारे काम्यां दे विचो हर कोई is an expert, के हर कोई माहर है अपने कामदा, see, one of the students, के ना सारे स्टूडेंस दे विचो एक is differently abled, अलाग तरीके नल योग है, each of these two girls is intelligent, उन गाल दोनों कुडियां दिया है, पर हर एक कुडियां दिगाल किती है, यह सुए थे, एक देशा आपना लगा, के each of these two girls is intelligent, ठीक है, जैंदर these two girls, फिर आर intelligent आजना से, either of these two boys, इमना दोना लड़कें विचो कोई एक is fit for this work, हो हो इस कामली fit है, next, tenth, nouns which are plural in form, but singular in meaning should be followed by singular verbs, के कुछ nouns एहो जे हुंदे हन, जिड़े लगदे हन के एह plural हन, पर वो meaning which singular हुंदे हन, सोना दे नाल, वर्ब, singular ही लगएगा, जिस तरह mathematics, उन्हें एस लगगए पर हैगा singular है, mathematics is my favorite subject, politics is a dirty game, the wages, यानि तन्खा, of sin is death, के पाप दी कमाई, मौत दे समान है, the news is too good to be true, जे खबर नहीं अच्छी है, के यकीन नहीं हन्दा के इह सच्ची है, Gulliver's Traverse is an interesting book, के Gulliver Traverse एक रोचक किताब है, इस तरह collective नाव, जिन्हों स्मूव आचक नाव किया जन्दा है, Is followed by a singular verb, Sir, क्योंकि एक इक इकाठ नू एक नाम दिता गया, so इस singular हां ते इदन वोब भी singular वांग ही लगदा है, when the group is thought of as a single unit, जदों के एक ग्रूप नू असी, एक single unit वांगो मन लन दे हां, but when individual members of the group are referred to, the plural verb is used, पर उदे नाल ही जदों, असी उस committee दे, उस jury उस crew दे, members बारे गाल करांगे, उनना नू refer करांगे, पाव उनना बारे गाल करांगे, तब plural verb यूज होएगा, for example, a committee was appointed to suggest some reforms, के एक committee दा गठन किता गया, जो कि कुछ सुदार अगे रख सके, the committee were divided on the issue, होना थे committee दे नाल वर लग गया, सो एदा मतलब है, के committee दे बंदेयां दी गल किती गई है, कि उस दे बंदे divide होगे, एक खास मुद्दे थे, see, the jury was unanimous in its verdict, के jury अपने फैसले थे सरु सम्ती ना सहमा सी, थे से दरा, the jury were divided, सो एदे jury दे members वो दिवाइड होगे, in their opinions, अपने अपने पक्खानूं लागे, 12th, when the subject of a verb is a relative pronoun, the verb agrees in number, and person with the antecedent of the relative pronoun, for example, antecedent होंदा है के जो गल पहला कही गई, ठीक, के माल लो एक sentence दे वेच, एक subject होए, तो सब्जेक्ट देना pronoun जोड के, उस subject बारे अगे गाल के दी गई होए, ता, जो verb है, ओहो, जो pronoun तो पहले subject आएगा, ओदे ना लो, agreement करेगा, the boy who always stands first, कि ओ लड़का जो हमेशां first आन्दा है, is my son, ओह मेरा बेटा है, second, the time which is lost, ओ समाज़ अड़ा के ओना खुँझ गया है, he is lost forever, ओ सदा लई ही खुँझ गया है, I, who am your friend, तो एक ते आए की है subject, हू की है प्रोनाउन, so, हू प्रोनाउन, so, प्रोनाउन दे एंटिसिडेंट की लगया है, I, यानि प्रोनाउन तो पहला की लगया है, I, अगे जो वर्ब आएगा, ओहो, I दे सामना लाएगा, यानि first subject दे सामना लाएगा, I, who am your friend, के मैं, जिड़ा के तोहाटा दोस्त हाँ, will certainly help you, तोहाटी मदद जरूर करांगा, this is one of the most interesting books, यह बहुत जएदा रोच्चक किताबां में जो एक है, that have ever appeared, जिड़िया के हून तक दुनिया दे वेच आई याँ हन, so, एथे that एक प्रोनाउन है, पर उस तो पहला subject की है, books, so, books दे सामना, verb final होएगा, so, books क्योंकि plural है, so, एदिन अलखी लगेगा, have, so, ओहो most interesting books, जिड़िया के हून तक इस तर्थी ते आई याँ हन, एह किताब, ओना most interesting books दे विच्चों एक किताब है, next, when the subject is a sum of money considered as a whole, a singular verb is used, पाफ जो sum of money दी गाल किती होई, means, एक रुपए नूँ भी singular लेना, ते सो रुपए नूँ भी singular ही मनना है, if the subject is a sum of money, and it refers to the notes or coins, considered separately, a plural verb is used, ते जे subjects उस money दे notes नू separately consider करे, तो देना सी plural verb यूज़ करांगे, examples देनला तानूं बहुत ज़ादा क्लियर होजएगा, first, 100 रुपए इस नोट आ स्मॉल अमाउंट, होने ते एक पूरी अमाउंट दे गल किती गी है, जिन्हों सी नाम देता हंडर रुपएज, के हंडर रुपएज, एक छोटी राशी नहीं हों दी, second, हंडर रुपएज वर फाउंड इन हिस पर्स, होने ते जे 100 रुपएज दे नाल वर लग गया, एदा मतलब, के कले 100 रुपएज नोट बर निकाल किती जारी, हो सद है विच एक एक रुपएज दे भी होन, दस दे भी होन, वी दे भी होन, पंजाद भी होन, ठीक है, सो सारे नो मिला के, किन्ने रुपए मिल गे, 100 रुपएज ठीक है, सो जब पर वर लगावाँगे, एदा मतलब है, के असी नोटा नो गेन के, एक अमाउंट दस रहा, 5000 रुपएज is a good price for this camera, के इस कैमरे लिए 5000 रुपएज एक अच्छी कीमत है, ठीक, So 5000 रुपएज नो असी एक कीमत दा नाम देता, singular हो गया, There are 50 रुपएज in his pocket, उस दी बॉपएज विच पंजार रुपए हन, So वर लग गया, एदा मतलब कल ले 50 रुपएज, एक नोट दी गालने किती गई, कई नोटा नो मिला के 50 रुपएज हो गए, There are 10 सिल्वर रुपएज in my box, So ते वी की किता गया, जड़े सिल्वर रुपएज हन, उना दी गिंती कर ली गई, क्योंकि ने हन गिंती विच 10, Activity 7, The tallest of these boys, Dash next door to me, So एदे विच असी करना की है, कि सामने दो वर्ब देते हो यह हन, जो suitable वर्ब है, वो सी ब्लैंक एच फिल करना है, So मैं नाल नाली फिल करी जाना, The tallest of these boys, Lives next door to me, Lives क्यों लग गया है, क्योंकि सिंगुलर दी गाल किती है, कि इना लड़कें विच्चों सब तो लंबा लड़का, मेरा गवांडी है, Second, All the players in my team, और सारे प्लियर्स दी गाल किती है, मुला प्लूरल है, All the players in my team, Have done well, Third, The toys are bought by Anil, और ट्वाइज की में, Plural, Are really useful, Fourth, He dash regularly, He third person है, Singular है, Walks, He walks regularly, Fifth, Slow and steady, Wins the race, Sixth, Time and Tide, Wait for none, Time लग गया, Tide लग गया, So, एप्लूरल हो गया, एथ से होगा, Wait for none, Oil and water, Do not mix, Tobacco and alcohol, So, एदू लग लग हन, Are injurious to health, Ninth, Either Ashok, Or Rakesh, Has done this mischief, Either you or he, Is mistaken, Neither the judge, Nor the witnesses, Believe him, Neither the captain, Nor the soldiers, Have been arrested, Either he or I, Am wrong, He as well as you, Is innocent, Each day and each hour, Has its own importance, Either of these two proposals, Is acceptable to me, The jury, Were divided in their opinion, The assembly, Is in session, I am the one, Who has always stood, For justice, This is one of the most, Difficult lessons, That has been taught, A picnic, Is a ventilator, For our stress, Ventilator, To know, That when the person, Is dead, Is there, Is there, Is there, Is there, सबस्क्राइब करना में तो पिकनिक इस ओवेंटीलेेटर वोल्क इसे मैं वैंटीलेटर सेमेडेंग मीजिए शड़ेटर हम पिकनिक सक एव रहा है वाज रोज गार्डन ते साड़ा वेन्यू सी वेन्यू क्यों दा है सथान जो सथान केड़ा से ज़िए पिकनिक ते के सी रोज गार्डन वी रीच्ट दियर एट टैन एम शाप असी होते ठीक स्वेर दस वजे पहुंच के वी एंजोाइड देयर मैनी री क्रिेशनल गेम्स असी होते बहुत मनोरंजक खेडादा अनांद मानिया होँचे त не Kirkstag लगदा टैतूसी ओनूं काट सकने हो सिरफ равно newborn लेक्ट देवी एंज्वाइट तेयर मैनी गेम्स लाइक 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 उन्दा जिमें के लाइक बैडमिंटन फुटबोल बैडबॉल लुटो एट्सेटरा सिंगिंग एंड क्रेकिंग जोक्स वर जस्ट कंपल्सरी फोर एवरीवन गाना अते चुटकले सुनाने ए तांसी स सारे आली कंपल्सरी किता हुए सी क्यों किता हुए सी सो डाइट एवरीबोडी कुड एक्टिवली पार्टिसिपेट तांके हर बंदार विचे चंगी तरह शामल हो सके अपनी शमूलियत दर्द करा सके क्योंकि कई वार गुरूप पेश की उन्दा कुछ बंदे ज्यादा म कि आवर पोटलक मील उन्द पोटलक मील देखो की होंदा जो तेंचर फैमिलिस कठिया होंदी है ते खान पींदा समान वो अपने अपने करों लेंदी हैं सो कोई ड्यूटी साम लेंदा कि मैं रोटियां लेंगा कोई केंदा मैं फुलके कोई केंदा मैं प्रोंठे लेंगा वागा सारे अपने सावनाल जो जो नानों बदिया लगदा ते ग्रूप वास्ते ठीक होंदा है और अपने अपने सावनाल लाएं देने उस मील नू कहने हन पोटलक मील ओके हो जा टूरोली ञजाएड आवर पोटलक मील अचीत अनुआ ठीक हैं और लिक्या है इन इस आमशा महुल नो जो फिर जो हम एंजुआए कर रहे हैं इस महोल वेचे जड़ा अपना पोर्टलक मील लेके अंदा सी बहुत एंजुआए किता आफ्टर दैट उस तो बाद आइस्क्रीम वास सर्फड आइस्क्रीम वरताई गई इन दे इवनिंग वी एद एंजुआए द नेचुरल ब्यूटी उस गार्डन दी नेचुरल ब्यूटी कुदर्ती सुंदर्ता एंजुआए किती मतलव अनांद मानिया शून इट गटिंग दाग और वी केम बाद जल्दी ही हनेरा हो रहा सी अते असी वापस आगई रियली इस टाइपस ओफ मॉमेंट्स आर जुआए फोरेवर सो एसी सब्ड़ हंडर वर्ड्स दा पिकनिक दा पैराग्राफ होप सानु बहुत इजी लगया होएगा ओके वर्ड्स जो भी लगया नहों ते छट देना ठीक ज्यादा टेंशन बिलकु नहीं लानी टेंशन ल अ स्कूल लाइबरेरी लेट स्टाट अ लाइबरेरी इस ओवरी इंपोर्टन पार्ट ओफ ऑफ उसकूल लाइबरेरी जिनों पंजबी वच गंदेने किताब कर लाइबरेरी स्कूल दा सब तो महत्त पूरण हिस्सा है जिमें एहे विद्यार्चियां दी मदद कर दी है ग्यान नू प्रापत अधे ग्रहन करने विच इट इस हाट एंड सोल ओफ स्कूल हाट एंड सोल होंगा अपन जोड़ा सब तो ज्यादा इंपोर्टन होवे जिस बिना उस चीज दी कलपना ही न किती जावे सो एक स्कूल बिना लाइबरेरी तो एदा है जिदना एक मनुक हाट थे सोल तो बिना होवे दिल अते आत्मा तो बिना ओके सो लाइबरेरी स्कूल वास्ते दिल अते आत्मा मांग है Our school has a very large library सारे स्कूल थी बहुत वड़ी लाइब्रेरी है There are plenty of books उते बहुत सारी किताब बाहन arranged in different sections अलग अलग पागा मेच वंडियां हुई है अलग अलग section उनना ने बढ़े हुए ने क्यों बढ़े हुए ने So that it becomes easy to search ताकि उननों लबना सुखा होजे It is well furnished Furnished होंदा सारे समान दे सहत यानि हर तरह दे समान ओदे विच जो required होंदा ओदे विच मजूद है कुरसियां, टेबल्स, अलमिराज, इस सारा कुछ ओते की है, furnished है It is well furnished and quiet place ते शान्त जगह है Always full with students and teachers जो के हमेशा फुल रहन दी है, teachers आते students दे नाल There are many chairs, होते बहुत सारी है Chairs हन, with a big reading table एक वटे सारे reading table दे नाल, Mr. Balwinder Singh is our librarian Mr. Balwinder Singh साठे librarian हन और जे तुसी अच्छी रचना वे अच्छी computer भी है या और कुछ modern means हन जे नल education impart किती जावे यानि करवाई जावे, ता तुसी एक क्लाइच लेक्सर देओ तुसी लेक्सर देओ E-learning is also available E-learning भी available है साठी library which It is so quiet, ये निशान है That one could really enjoy reading and study peacefully के कोई भी अथे अपनी reading यानि अपनी पड़ाई बहुत enjoy कर सकता है शान्ती लेना I love my library very much मैं अपनी library नो बहुत पसंद करता है And love spending time reading books हाथे इत्थे किताबाँ पढ़के अपना समा गुजारना मैं नो पसंद है So, इसी एक सिंपल जा लाइबरेडी दा पैराग्राफ, होप था नो इस सोखा लगया हुएगा तो इजी लिए उसी नो याद भी कर लोगे तो पेपर चाच्छे, नमबर भी ले सकोगे An Indian farmer So, असी ए पैराग्राफ जो नीचे hints दिते हुए हन उना hints नो यूज करते हुए ए पैराग्राफ लिखन दि कोशिश करांगी Let's start India is the land of villages के पारत पिंडा दी तरती है वेर, agriculture is a major profession जिते खेती लोकां दा मुखतन दा है It is a lifeline of Indian economy एह पारती और थिकता दा अदार है It keeps the Indian economy prospering एह पारती और थिकता नो हमेशा खुश हाल रखदा है उनती दे विच रखदा है An Indian farmer एक पारती किसान contents, यानि संतुष्ट करदा है या एते तुसी satisfies भी लेख सकते हो An Indian farmer satisfies the citizens with food grains, vegetables and fruits के एक पारती किसान पारत दे नागरिकां दी अनाज दी, सबजियां दी आते फलान दियां लोडानों संतुष्ट करदा है He also grows cotton ओहो कपाव यूगांदा है पाव कपड़े दी लोडनों भी ओही पूरा करदा है He works from morning to evening ओहो सवेर तो लेके शाम तक कम करदा है This profession provides a huge employment एह तन दा बहुत वड़ी मातरा दे विच लोकानों कम परदान करदा है This field requires a lot of labor खेती दा एह खेतर बहुत मेहनत दी मंग करता है And this difficult task requires discipline and patience अते इस ओखे कम वेच अनुशासन अते सबर दी बहुत जरूरत होंदी है A farmer grows groups for our country के एक किसान साधी country वास्ते फसल पैदा करता है Crop is his wealth फसल ही उस दी पुंजी है A farmer holds important place in society एक किसान समाज दे विच एक महत्त पूरन सथान रखदा है He is the backbone of India ओहो इंडिया दी रीड दी हड़ी है He is a very useful member of the society ओह साधे समाज दा एक बहुत ही उपयोगी member है Thank you very much for watching this video एह दो वीडियोज में ताड़ेली हो स्लेक्ट किती है उमीद है थानों यह भी पसांद आण गया ना ली तो हाड़ेनास बन दीता है प्लेलिस्ट भी मैं अटेज कर देती है उमीद है तानों मेरे बोलों कितीया जानवालिया यह फर्स जरूर पसांद आ रिया होन गया चैनल नों सबस्क्राइब जरूर करोगे Thank you very much मिल रहे हां अगली वीडियो वेच